नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में बात होने वाली है कोटक बैंक के ड्रीम डिफरेंट क्रेडिट कार्ड की। इस वीडियो में ड्रीम डिफरेंट क्रेडिट कार्ड को घर बैठे आसान तरीकों से कैसे ले सकते हैं वो जानेंगे, साथ में इसका डिटेल जैसे feature and benefits, fee and extra charges और एलिजिबिलिटी। इन डिटेल्स के अलावा कई लोगों का कुछ कॉमन सवाल जैसे क्या इस क्रेडिट कार्ड को हम अनसिक्योर तरीकों से ले सकते हैं या सिर्फ एफडी के बेसिस पर ही लेना होगा। अगर एफडी पर ही लेना होगा तो कितने की एफडी से कितने की एफडी करवा सकते हैं, उन पैसों को कब निकाल सकते हैं, kotak credit card को एफडी के बेसिस पर लेने के क्या फायदे क्या नुकसान हो सकते हैं। और सबसे महत्वपूर्ण सवाल, मान लिया जाए मेरे पास कोटक बैंक का कोई भी अकाउंट है, यानी 811 मान लिया जाए मेरे पास अकाउंट है, और अगर मेरे पास kotak credit card का प्री अप्रूवल आता है तो क्या मुझे कार्ड लेना चाहिए या नहीं। ऐसे ऐसे सवालों को गहराइयों से इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और जानेंगे इस क्रेडिट कार्ड से रिलेटेड सब कुछ। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही पूरी जानकारी के लिए वीडियो के एंड तक बने रहें। दोस्तों, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी का एक बेस्ट बैंक कोटक महिंद्रा, जो इंडिया के अंदर इमर्जिंग बैंकों में से एक माना जाता है। इसके कई सारे बैंकिंग सर्विसेज कस्टमर्स के लिए अवेलेबल है, जिसमें हम जैसे आम पब्लिक बेनिफिट ढूंढते रहते हैं। जैसे कोटक बैंक का क्रेडिट कार्ड, रहने को तो इसके 27 क्रेडिट कार्ड मार्केट में मौजूद हैं, जैसे Kotak 811, dream different, R one A, white, Kotak league, ऐसे कई और क्रेडिट कार्ड हैं। लेकिन आज हम लोग बात करने वाले हैं Kotak dream different credit card के बारे में, जो आजकल सुर्खियां बटोर रहा है। पहले हम लोग इसके फीचर्स जानते हैं। तो इसके फीचर में सबसे पहला बेनिफिट एक्टिवेशन ऑफर, जिसमें हर customer 500 bonus reward point earn कर सकता है। अगर कस्टमर कार्ड एक्टिवेशन के 45 दिनों के अंदर अंदर यानी 45 डेज के अंदर अंदर 5000 रुपया स्पेंड कर देता है तो उन्हें बोनस के तौर पर 500 रिवॉर्ड पॉइंट मिलेगा। दूसरा फीचर रिवॉर्ड पॉइंट, मतलब जो कस्टमर इस क्रेडिट कार्ड से ऑनलाइन स्पेंड करेगा तो हर 100 रुपया स्पेंड करने पर यानी एवरी 100 रुपीज 2 रिवॉर्ड पॉइंट उन्हें मिलेगा। और जो कस्टमर ऑफलाइन स्पेंड करेंगे उन्हें हर 100 रुपया स्पेंड करने पर एक रिवॉर्ड पॉइंट मिलेगा। इसके बाद तीसरा फीचर, इस क्रेडिट कार्ड का कैश विड्रॉवल इंटरेस्ट फ्री होने वाला है। मतलब अगर कस्टमर इस क्रेडिट कार्ड से कैश विड्रॉवल करता है तो सबसे पहले कि वो अपने लिमिट का 90% कैश विड्रॉवल कर सकता है। जैसे किसी व्यक्ति का लिमिट है 25,000, तो वो अपने लिमिट का यानी 25,000 का 90% यानी 22,500 रुपए वो फ्री ऑफ कॉस्ट विड्रॉवल कर सकता है, जिसमें कि अगले 48 डेज तक भी किसी प्रकार का इंटरेस्ट आपसे नहीं लिया जाएगा। लेकिन 48 डेज के बाद भी अगर पैसे आप रिटर्न नहीं करते हैं तो हर दिन के हिसाब से इंटरेस्ट चार्ज किया जाएगा। फिर हमारा नेक्स्ट फीचर है यानी फोर्थ फीचर बैलेंस ट्रांसफर। बोले तो अपने किसी क्रेडिट कार्ड का बैलेंस कोटक कार्ड में ट्रांसफर करवा सकते हैं, उसके बाद फिर कोटक कार्ड से कहीं भी पैसों का लेन देन कर सकते हैं, जिसका सिर्फ प्रोसेसिंग फी लगेगा।
जो कि ऑन एवरी ten thousand three forty nine रुपए है। पांचवा फीचर, इन केस किसी कस्टमर का क्रेडिट कार्ड खो जाता है या उनके कार्ड से कोई फ्रॉड हो जाता है, then you get a cover of fifty thousand रुपए। लेकिन उसके लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबर को कॉल करना होगा, यानी इस नंबर को आप चाहें तो नोट कर सकते हैं। अगर आप इस नंबर को सात दिनों के अंदर अंदर कॉल करके इस नंबर पे बता देते हैं तब फिर कम से कम और ज्यादा से ज्यादा एक कवर अप आपको मिल सकता है फिफ्टी थाउजेंड रुपए का। साथ में एड ऑन कार्ड की फैसिलिटी मिल जाती है, जिसमें कि आप अपने फैमिली मेंबर को जो 18 प्लस हैं उन्हें अगर आप अपने जैसा क्रेडिट कार्ड प्रोवाइड करवाना चाहते हैं तो प्रोवाइड करवा सकते हैं, अगर उन्हें बैंक एलिजिबल नहीं करती है तो। लेकिन लिमिट उन्हें अलग से नहीं दिया जाएगा, उनके ही लिमिट के कुछ हिस्सों को काटकर, यानी जिनका क्रेडिट कार्ड है आपके, अगर आपका क्रेडिट कार्ड है तो आपके ही लिमिट के कुछ हिस्सों को काटकर आपके फैमिली मेंबर के कार्ड में प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। इसके अलावा फ्यूल सरचार्ज और रेलवे सरचार्ज में भी है। फ्यूल सरचार्ज में कि इंडिया के अंदर किसी भी फ्यूल स्टेशन पे 500 से लेकर 3000 तक फ्यूल लेने पर 1% वेव ऑफ होगा और रेलवे सरचार्ज में आईआरसीटीसी से ट्रांजैक्शन करने पर 1.8% और भारतीय रेल बुकिंग काउंटर से ट्रांजैक्शन करने पर 2.5% सरचार्ज वेव ऑफ कर दिया जाएगा। इसी तरह से कस्टमर एक साल में रेलवे के द्वारा पांच सौ रुपए का वेव ऑफ करवा सकता है। इन सभी के अलावा ड्रीम डिफरेंट क्रेडिट कार्ड का दो और फीचर सामने आता है, जिसमें पहला और one of the best feature, ये कार्ड लाइफ टाइम फ्री है। इस कार्ड को मेंटेन करने में और ज्वाइन करने में किसी तरह का फी बैंक आपसे चार्ज नहीं करेगी, ना तो ज्वाइनिंग फी देना होगा और ना ही एनुअल फी आपसे कभी लिया जाएगा। दूसरा फीचर कि अगर कस्टमर इस क्रेडिट कार्ड से एक साल के अंदर अंदर सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपए स्पेंड कर देता है तो फिर उन्हें माइलस्टोन बेनिफिट मिलेगा, जिसमें माइलस्टोन का मतलब या तो कस्टमर सात सौ पचास रुपए कैशबैक ले सकता है या फिर पीवीआर की चार टिकटें उन्हें फ्री मिल सकती है। दोनों ही केसेस में किसी एक का लाभ वो उठा सकते हैं, दोनों ही बेनिफिशियल होने वाला है। अब हम लोग इस क्रेडिट कार्ड के फी एंड एक्स्ट्रा चार्जेस की बात करते हैं। तो कस्टमर इस क्रेडिट कार्ड को बिल्कुल फ्री मेंटेन कर सकता है, ज्वाइनिंग फी और एनुअल फी उनसे नहीं लिया जाएगा। उसके बाद फिर बैंक के तरफ से 42% पर एनम के हिसाब से इंटरेस्ट चार्ज किया जाएगा। जैसे कोई व्यक्ति इस क्रेडिट कार्ड से ईएमआई के जरिए कुछ लेता है तो अगर उन पे इंटरेस्ट चार्ज होगा तो वो इंटरेस्ट 42% पर एनम या फिर 3.5% मंथली के हिसाब से इंटरेस्ट चार्ज उनसे लिया जाएगा। उसके बाद मिनिमम ड्यू अमाउंट 3.5%, कैश विड्रॉवल या बैलेंस ट्रांसफर हर दस हजार पे तीन सौ रुपए, ओवर लिमिट और चेक बाउंस चार्ज 500 रुपए, फॉरेन मार्कअप फी 3.5% और भी कई सारे चार्जेज हैं। अगर जरूरत हो तो मैं कमेंट बॉक्स से टॉप कमेंट पर नोट कर दूंगा, आप वहां जाकर पढ़ सकते हैं। आइए दोस्तों, Kotak dream different credit card को लेना कैसे है वो जानते हैं, यानी अप्लाई करने का आसान तरीका। तो देखिए, बहुत सारे लोगों को हमने कहते सुना है कि आप Kotak dream different credit card को ऑनलाइन अप्लाई करके विदाउट एफडी के बेसिस पर आसानी से ले सकते हैं, जो कि गलत है।
दोस्तों, कोटक बैंक के कई ऐसे क्रेडिट कार्ड हैं जिसे आप ऑनलाइन अप्लाई करके विदाउट एफडी पर ले सकते हैं। इनफैक्ट कोटक बैंक के ड्रीम डिफरेंट कार्ड को छोड़ करके सारे क्रेडिट कार्ड को ऑनलाइन अप्लाई करके आप विदाउट एफडी के बेसिस पर ले सकते हैं। लेकिन ड्रीम डिफरेंट केस में कुछ अलग होता है। इसके केस में क्या है कि आप ड्रीम डिफरेंट कार्ड तभी ले सकते हैं जब आपके पास कोटक अकाउंट हो, वो चाहे 811 अकाउंट हो चाहे अदर अकाउंट, लेकिन कोटक अकाउंट रहना चाहिए। तो अगर आपके पास कोटक अकाउंट है तब ड्रीम डिफरेंट कार्ड आपको मिल जाएगा। लेकिन यहां भी सिर्फ अकाउंट होने से कुछ नहीं होगा, अकाउंट होल्डर को एक एफडी करवाना होगा तब जाकर ड्रीम डिफरेंट क्रेडिट कार्ड के लिए एलिजिबल हो पाएंगे। जैसे जिनके पास 811 अकाउंट है, अगर आप कोटक 811 के अकाउंट होल्डर हैं और अगर आप इस कार्ड को लेना चाहते हैं, यानी ड्रीम डिफरेंट क्रेडिट कार्ड को लेना चाहते हैं, तो कम से कम पांच हजार पांच सौ पचपन रुपए का एफडी करवाना होगा, तब जाकर 5000 का लिमिट वाला एक ड्रीम डिफरेंट क्रेडिट कार्ड आपको मिलेगा, यानी 90% लिमिट मिलेगा। और अगर आप अकाउंट होल्डर नहीं है कोटक 811 के, यानी कोटक 811 अकाउंट ना होकर के अदर अकाउंट आपके पास है, तो कम से कम 10,000 का एफडी करवाना होगा, तब जाकर 90% यानी 9,000 का लिमिट वाला एक ड्रीम डिफरेंट क्रेडिट कार्ड मिल जाएगा। यहाँ दोनों ही केसेस में एक कस्टमर अपने ही हाथों से लिमिट खुद सेट कर सकता है, जितने का एफडी करवाएगा उतने का 90% का लिमिट वो ले सकता है। एक चीज का और ध्यान रखें कि इस कार्ड के लिए एडिशनल डॉक्यूमेंट की जरूरत नहीं होती है, बस एफडी करवाओ और कार्ड पाओ। यहाँ एक सवाल नॉर्मली कई सारे स्टूडेंट पूछा करते हैं कि मैं तो एक स्टूडेंट हूं या नॉन एम्प्लॉय हूं, तो अगर प्री अप्रूवल ऑफर आता है तो क्या हमें ये कार्ड लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए? तो जवाब है बिल्कुल लेना चाहिए। अरे भाई, जब तक आप एक नॉर्मल क्रेडिट कार्ड, एक सिक्योर क्रेडिट कार्ड से शुरुआत नहीं करेंगे तब तक आपका सिबिल यानी क्रेडिट स्कोर इंक्रीज कैसे होगा, वो डेवलप कैसे होगा। और वैसे भी ये कार्ड लाइफ टाइम फ्री है, ना तो ज्वाइनिंग फी लगेगा ना ही एनुअल फी, जो सिर्फ 5500 की एफडी से मिलने वाला है। और उस एफडी को यानी जितने का फिक्स्ड डिपॉजिट आपने करवाया है, अगर आपका मन हो तो उसे वहीं रहने दे, जिसमें तकरीबन 6 से 7% इंटरेस्ट मिलता रहेगा, जिसका परिणाम स्वरूप कि एक तो सिक्योर क्रेडिट कार्ड भी आपके पास रहेगा और दूसरा कि आपका अमाउंट धीरे धीरे बढ़ता भी चला जाएगा। या फिर अगर आपका मन हो तो 6 महीने के बाद से आप उन एफडी के पैसों को निकाल भी सकते हैं, विड्रॉ भी कर सकते हैं। आइए अब हम लोग जानते हैं कि एफडी पर ही क्यों, यानी खुद के पैसे देकर एक क्रेडिट कार्ड लेने का क्या फायदा होता है। इसे हमने कोटक कार्ड के पिछले वीडियो में भी बताया था कि ठीक है, मान लीजिए आपने एफडी करवाया है तो आपने उन पैसों को खर्च तो नहीं किया ना, आपने एफडी करवाया है, फिक्स्ड डिपॉजिट करवाया है, जिसमें अगर आपका मन हो तो 6 महीनों के बाद यानी ज्यादा से ज्यादा 6 महीने के बाद आप उन पैसों को निकाल सकते हैं। या फिर अगर आपका मन हो तो उन पैसों को वहीं रहने दे। इतना मैं जानता हूं कि अगर कोई बंदा क्रेडिट कार्ड लेने जा रहा है तो सिर्फ एफडी में पड़े 5500 से उनका जीवन में अकाल नहीं आने वाला। तो अगर आप उन पैसों को वहीं रहने देते हैं तो एक तो आपका पैसा धीरे धीरे बढ़ता भी जाएगा और दूसरा कि एक सिक्योर क्रेडिट कार्ड आपके पास रहेगा। उस सिक्योर कार्ड का क्या फायदा कि अगर उस सिक्योर कार्ड को अच्छे तरीके से यूज करते हैं, टाइमली हर महीने पेमेंट क्लियर करते चलते हैं, तो आपका सिबिल यानी सभी तरह का क्रेडिट स्कोर, चार तरह के स्कोर होते हैं, सभी तरह का क्रेडिट स्कोर धीरे धीरे डेवलप होता चला जाएगा, धीरे धीरे बढ़ता चला जाएगा।
जिसका परिणाम कि आप बड़े से बड़े पर्सनल लोन क्रेडिट कार्ड के लिए एलिजिबल होते जाएंगे विदाउट इनकम प्रूफ के। तो कुछ इस तरह का डिटेल था दोस्तों Kotak dream different credit card का। अगर अभी भी इस टॉपिक से रिलेटेड कोई सवाल आपके पास हो तो कमेंट में पूछ सकते हैं। चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, देर किस बात की, चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही अगर ये वीडियो आपको उपयोगी लगे तो इसे लाइक भी जरूर करें।